गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम एक ऐसी गेम के बारे में बात करेंगे और ऐसे एक सुपर हीरो के बारे में, जिनको उस गेम का जादूगर कहलाते थे। यस, हॉकी के बारे में आज बात करेंगे, जो हमारे पास मेजर ध्यानचंद, जिनको आप सब जानते हो, जिनकी बर्थडे के दिन हम नेशनल स्पोर्ट डे बनाते हैं। उनकी बर्थडे 29 अगस्त को हुई थी 1905 के अंदर। उनकी बर्थडे के दिन हम नेशनल स्पोर्ट डे करते हैं। वो हमारे नेशनल अवार्ड है उनके पास। और ओलंपिक में तीन बार उन्होंने इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया हुआ है। वो दिन में तो खेलते थे, पर रात को भी खेलते थे। रात को जब अंधेरा हो तब भी खेलते थे। तो उनका नाम ध्यानचंद सिंह बन गया। उनकी रैंक आर्मी के अंदर थे वो, उनकी रैंक लांस नायक थी। लांस नायक एक रैंक है, आर्मी के अंदर एक रैंक होती है, जैसे हवलदार, पुलिस ऑफिसर, आर्मी ऑफिसर, ऐसी हर रैंक होती है हर डिपार्टमेंट के अंदर। उनके बाद ओलंपिक में 1936 के अंदर जर्मनी से उनकी मैच हुई, इंडिया और जर्मनी। तब वहाँ का तानाशाही हिटलर, जिनको पूरी दुनिया जानती है हिटलर के नाम से। तब इंडिया और जर्मनी की मैच हुई थी तो इंडिया ने 16 गोल किए थे और जर्मनी ने सिर्फ एक गोल किया था। और 16 गोल के अंदर सिर्फ 15 गोल तो सिर्फ मेजर ध्यानचंद के थे। तो हिटलर ने सबके सामने बोला कि ये प्लेयर की हॉकी तोड़ो, इसके अंदर मैग्नेट निकलेगा, ये हो ही नहीं सकता कि एक प्लेयर 15 गोल कर सकता है। तो मेजर ध्यानचंद की हॉकी तोड़ डाली, तो उसमें से मैग्नेट नहीं निकला। तब सब शॉक्ड हो गए। उसके बाद मेजर ध्यानचंद को हिटलर ने शाम को खाने पे बुलाया और बोला कि तुम इंडिया से खेलते हो, तुमने इंडिया के क्या दिया? तो बोले मैं आर्मी के अंदर हूँ, एक लांस नायक हूँ। बोले तुम मेरे पास आ जाओ, मैं तुम्हें एयर चीफ मार्शल बना दूंगा। बोले नहीं, मैं इंडिया के अंदर ही हूँ और इंडिया के अंदर ही खेलूँगा मैं, और मेरा काम है इंडिया को आगे बढ़ाना, मैं अपने देश से गद्दारी नहीं करूँगा, अपने देश से ही खेलूँगा। और आज हम उनको जानते हैं मेजर, मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद की रैंक लांस नायक थी, उसके बाद मेजर हो गई है। मेजर मतलब ऑफिसर रैंक होती है। इतने बड़े हिटलर की ऑफ़र भी ठुकरा दी अपने देश के लिए। ये अपने मोटिवेशन होता है कि कितने प्लेयर ऐसे होते हैं जो बड़ी बड़ी ऑफ़र मिलती है तो अपने देश को भी चीटिंग करते हैं, अपने टीम से भी। तो हमें हमेशा टीम स्पिरिट और अपनी कंट्री के लिए खेलना है, ये याद रखना। Thank you so much.